हेलो class10, तो चलिए हम लोग आज Mineral and Energy resources का लास्ट पार्ट पढ़ते हैं और इसमें जो थो, थोड़ा सा बाकी रह गया है वो देख लेते हैं। सबसे पहले है टाइडल एनर्जी। टाइड मतलब आप समझते हो ना कि जो समुद्र में ज्वार और भाटा आता है उसको टाइड कहते हैं। ज्वार मतलब नदी का, समुद्र का पानी ऊपर चढ़ना और भाटा मतलब समुद्र का पानी नीचे उतरना। ठीक है, तो चलिए टाइडल एनर्जी देखते हैं। Oceanic tides can be used to generate electricity. अब बहुत सारे वैज्ञानिकों का मानना है कि ओशनिक टाइड यानी ओशन में, समुद्र में जो टाइड्स आती हैं, हाई टाइड लो टाइड, उसका इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए किया जा सकता है। Flood gate dams are built across the inlet. जहाँ से समुद्र का पानी अंदर आता है वहाँ पर क्या किया जाता है, एक फ्लड गेट डैम बना दिया जाता है। During high tide water flow into the inlet. फिर जब हाई टाइड आता है और पानी जब ऊपर चढ़ने लगता है तो क्या होता है, वो इनलेट से जो रास्ता होता है पानी का उससे वो अंदर आके जमा हो जाता है। Get trapped when the gate is closed. और जैसे ही हाई टाइड ख़त्म होता है, मतलब हाई टाइड मतलब कंप्लीट होता है, वैसे क्या होता है उस फ्लड गेट को बंद कर दिया जाता है। The water retained by the floodgate flow back to the sea via a pipe that carries it, uh, through a power generating turbine. और फिर क्या होता है कि जब टाइड फॉल होता है, नीचे भाटा आता है, जब, जब पानी नीचे गिरना शुरू होता है तो क्या होता है, एक पाइप होती है जिसके थ्रू पानी को तेज़ी से बाहर की तरफ निकाला जाता है। और जब पानी इस पाइप से तेज़ी से बाहर निकल, निकलता है तो उस, उसको पावर जनरेटिंग टरबाइन के थ्रू गिरा पानी को निकाला जाता है। तो इससे क्या होता है, जब वो तेज़ी से पानी निकलता है तो टरबाइन चलने लगता है और उससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। In India the Gulf of Kutch provide ideal condition for utilising tidal energy. Bharat में गल्फ ऑफ कच्छ में ये टाइडल एनर्जी का बहुत अच्छा इस्तेमाल हो सकता है, यहाँ पर आइडियल कंडीशन है। A 900 megawatt tidal energy power plant is set up here by the National Hydro, Hydro Power Corporation. और यहाँ पर 900 मेगावाट का टाइडल एनर्जी पावर प्लांट भी लगाया गया है नेशनल हाइड्रो पावर कॉरपोरेशन द्वारा। उसके बाद देखिए जियोथर्मल एनर्जी। उसके बाद है geothermal energy. Geothermal energy refers to the heat and electricity produced by using the heat from the interior of the earth. Geothermal energy जो है उस एनर्जी को हम कहते हैं जहाँ पर हीट और इलेक्ट्रिसिटी जो है प्रोड्यूस की जाती है धरती के अंदर की गर्मी के मदद से। Geothermal energy exist exist because the earth grows progressively hotter with increasing depth. Geothermal energy इसलिए धरती पर है क्योंकि जब हम धरती के अंदर जैसे जैसे जाते हैं वैसे ही वो और ज़्यादा गहराई में गर्म हो जाती है। Where the geothermal gradient is high, जहाँ पर जियोथर्मल ग्रेडियंट होता है और हाई टेम्परेचर जहाँ पर ज़्यादा होता है, जो ये जो शैलो डेप्थ में, कम गहराई में ही ये चीज़ें मिल जाती हैं। जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर जियोथर्मल ग्रेडियंट बहुत ज़्यादा होते हैं। Ground water in such area absorb heat from the rock and become hot. और तब क्या होता है, ग्राउंड वाटर जो है वो जो हीट रॉक्स में होती है उसके कांटेक्ट में आकर वो गर्म हो जाता है। आपने देखा होगा कई जगह भारत में ऐसे भी हैं जहाँ पर गर्म पानी के स्रोत हैं, यानी पॉन्ड जो है उसमें गर्म पानी होता है। It is so hot that when it rises to the earth surface it turn into stream. और ये इतना ज़्यादा गर्म होते हैं, जब ये धरती की सतह पर आ जाते हैं तो एक पानी के स्रोत के रूप में दिखाई देते हैं। This stream is used to drive turbine and generate generate electricity. और तभी इस बहाव को, पानी का जो बहाव होता है उससे टरबाइन चलाया जाता है और इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। There are several hundred hot spring in India. Bharat में बहुत जगह हैं इस तरह के हॉट स्प्रिंग या गर्म पानी के झरने या स्रोत जो है वो, which could be used to generate electricity, और इसका इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए किया जा सकता है। Two experimental project have been set up in India to harness geothermal energy. दो एक्सपेरिमेंटल प्रोजेक्ट चल रहे हैं भारत में जिसमें जियोथर्मल एनर्जी का इस्तेमाल हो रहा है। One is located at Parvati valley near Manikaran in Himachal Pradesh. एक तो है पार्वती वैली में जो कि मणिकरण हिमाचल प्रदेश में है, और दूसरा जो है वो पुगा वैली लद्दाख में है। अब एनर्जी तो हमारे पास बहुत तरह की है, लेकिन एनर्जी को हम बचाएं कैसे? Conservation of energy. Energy is the basic requirement requirement for economic development. Economic development के लिए एनर्जी तो बहुत ही ज़रूरी है। Every sector of the national economy, चाहे वो भारत की अर्थव्यवस्था का कोई भी हिस्सा हो, एग्रीकल्चर हो, इंडस्ट्री हो, ट्रांसपोर्ट हो, कमर्शियल हो, डोमेस्टिक हो, हर जगह नीड्स इनपुट ऑफ एनर्जी, सभी को एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। The economic development plan plans implemented since independence necessarily requiring increasing amount of energy to remain operational. और इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्लान जितने भी इम्प्लीमेंट हुए हैं स्वतंत्रता के बाद से, सभी को एनर्जी की ज़रूरत है।
उसको चलाने के लिए। As a result, consumption of energy in all form has been steadily rising all over the country. और यही कारण है कि जो बिजली की खपत है या एनर्जी की जो खपत है वो दिन प्रतिदिन बढ़ रही है पूरे देश में। In this background there is an urgent need to develop a sustainable path of energy development. इसलिए ऐसी हालत में बहुत ज़रूरी है कि हम लोग एक सस्टेनेबल पाथ अपनाएं एनर्जी डेवलपमेंट का, कि भाई हम भी यूज़ कर लें, भविष्य के लिए भी बचा रहे। प्रमोशन ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन, कैसे एनर्जी को बचाएं। Increase use of renewable energy resource, इन जो रिन्यूएबल Energy resource है उसका इस्तेमाल ज़्यादा करें। Are the twin plank of sustainable energy. ये दो रास्ते हैं जो कि सस्टेनेबल एनर्जी के लिए हमें इस्तेमाल करने चाहिए कि हम इसको मैनेज करें इस तरह से, है ना, कि एनर्जी हम इस्तेमाल कर लें, भविष्य के लिए भी बचा रहे। India is presently one of the least energy efficient country in the world. Bharat दुनिया में सबसे कम एनर्जी एफिशिएंट देश है। We have to adopt a cautious approach for the judicious use of our limited energy resources. इसलिए चूँकि हमारे पास रिसोर्स कम है तो जो भी है उसे हम बहुत न्यायसंगत तरीके से इस्तेमाल करें तो ये तो ज़्यादा अच्छा होगा। For example, a concert, uh, concerned in, uh, citizen, uh, we can do our bit by using public transport system instead of individual vehicle. जैसे एक सजग नागरिक की तरह आपको चाहिए कि आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करो बनिस्बत के इंडिविजुअल व्हीकल या अपनी गाड़ी इस्तेमाल करने के। Switching off electricity when not in use, जब आप बिजली इस्तेमाल ना कर रहे हों तो बिजली के पंखे, लाइट वगैरह बंद करके रखो। Using power saving devices, power saving devices इस्तेमाल करो। जैसे आजकल आपने देखा होगा कि स्टार बने रहते हैं, five star, three star, four star ऐसे करके, तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, है ना, ताकि पावर सेविंग हो सके। Using non conventional sources of energy, और आप non conventional sources of energy भी इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे solar energy, wind energy, biogas, है ना, टाइडल एनर्जी, इन सबको। After all energy saved is energy produced. आखिर का ये बात कही जाती है, सच सच ही कही गई है कि एनर्जी बचाते हैं हम, इसका मतलब कि एनर्जी हमने प्रोड्यूस कर लिया है, ठीक है। तो ये तो ये तो थी chapter Mineral and Energy resources. उसके आगे uh, जो का कोर्स जो है उसको भी हम करते रहेंगे और फिर मैं एमसीक्यू बनाकर भी डालती रहूँगी, और आप ध्यान से इसे पढ़िए, क्वेश्चन आंसर कीजिए और साथ ही साथ चैप्टर इस वीडियो को देखिएगा तो पूरा चैप्टर अच्छे तरह से आपको समझ में आ जाएगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। Thank you very much.